राई अब शुरू करते हैं आगे का एजेंडा उत्तर प्रदेश में क्या होने वाला है बहुत बड़ा सवाल है अभी यूपी में सियासी हलचल है यूपी के डेप्टी सीम केशव प्रसाद मौरे की दिल्ली में बीजेपी के राष्टी अध्यप्च जेपी नडडा के साथ मुलाकात में जो बात हुई उससे चुड़ी कुछ अहम जानकारी एबीपी नियूस को पता चली है आपको बता दें प्रसाद की मुलाकात हुई है जेपी नडडा के साथ इसके अलाबा जो प्रदेश के पीजेपी अध्यक्ष है उनकी भी मुलाकात हुई है और अभी की एक और बड़ी कबर आपको बता दें सोशल मीडिया पर केशव मौरे का पोस्ट सामने आया है संगठन सरकार से बड़ है ये बात उपहले भी कह चुके है इस तरीके का बयान उन्होंने दिया था और सोशल मीडिया पर एक बार फिर से उन्होंने ये पोस्ट किया है कारेकरताओं का दर्द मेरा दर्द ये कह रहे है केशव प्रसाद मौरे संगठन से बड़ा कोई नहीं यानि उनका जो स्टैं पर संगठन सरकार से बड़ा है कारेकरताओं का दर्द मेरा दर्द है संगठन से बड़ा कोई नहीं कारेकरता ही गौरव हैं ये बात लिखी गई है केशव प्रसाद मेरे सायोगी जुड़ गया है लखनों भी आपको लिए चलेंगे अभिशे कुपा ध्याय मेरे साथ मुलाकात हुई है कि शब मौरकी उससे जुड़ी और क्या जानकाली सामने आ रही है क्या-क्या बाते हुई है इस मुलाकात में देखे दो बातें बहुती महत्पूर्ण हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा पहली बाती ये कोई प्री-प्लांड मुलाकात नहीं थी जैसा कि कहा जा रहा है ये मुलाकात तैं हुई जिस दिन प्रदेश कारसमित की बैठकती संडे को नड़ा जी यहां पर आये हुए थे और उस समय जो बात्चित हुई उसी में ये तैं हुआ कि वो पांच संग्ठान और सरकार के पांच बड़े चेरे हैं उनसे एक-एक करके मिलेंगे जिसमें कि सियम योगी आदितनात से लेकर के केशो मौरिया, ब्रजेस बाठक, संटन मामंत्री, धरमपाल और प्रदेश सदज भुपेन चौधरी ये सब के सब शामिल हैं कल एक दिन पहले बाठादा इसके लिए फोन आया है, उसके बाद केशो मौरिया गए हैं, बुपेन चौधरी गए हैं और वहाँ पर हमारी पास पक्की जानकारी इस बात की कि केशो मौरिया ने पूरा यूपी की एक्चुल कंडिशन खोल करके रग दी है केशो मौरिया ने दो बड़ी बातें एहम बताई हैं, सोर से ये बता रहे हैं केशो मौरिया ने नहीं, बलकि केशो मौरिया वुपेन चौधरी दोनों लोग की बातों का जो निचोड है, वो यही है कि हताशा ने रासा जो बढ़ रही है, अगर इसका रास्ता नहीं निकला गया, तो 2027 के लिए आसान नहीं है और चौथी बात ये कही है, कि एक कंक्रीट रोड मैप सामने आ जाए, और वो सामने आएगा, तभी रास्ता निकलेगा, इन हालातों में रास्ता नहीं निकलने वाला है और मैं एक बात आपको और बता दूँ कि केशों मर्या के जिस ट्वीट का भी आप जिक्त कर रहे थे, ये ट्वीट इसी ये जो मैं आपको सारी बाते बता रहा हूँ, एपकी नूँ जो खबर ब्रेक कर रहा है, जो जांकारी दे रहा है, ये इसी दाएरे के समित में उसको आज ट्वीट करने का कोई और आश्य नहीं था, ये वही संदेश है और संदेश शीशे की तरह साफ है, ठीका विश्यक मैं दुबारा आपके पास लोटूंगा, बाकी मेरे सयोगी भी जुड़े हुए हैं, इस बीच एक एहम ख़बर और है, सुत्रों के मु मुल्डोजर एक्शन को अलोग प्रिये फैसला बताया गया, इस बात का भी जिक्र हुआ है कि प्रदेश कारे समिती की बैठा के बाद भी सरकार के रवये में बदलाव नहीं हुआ है, अमिशे के ये जो बाते सामने आ रही हैं, कुल मिला कर ऐसा लग रहा है कि योगी सरका के कामकाज को लेकर ही तमाम बाते रखी गई है, फीडबैक. अगया, डिश्टल से कड़ाई करने का, वो बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुचाने वाला हो सकता है, कि देखे, पीठासी नाधिकारी से लेकर के सारी चुनाओं की जिम्मदारियां, जिनको प्रैमरी लेवल पजित के कंदों पे होती हैं, आप उनको ही नारास कर रहे हैं कि कोई सरकार की कारपडावी में कोई बदलाव नहीं आता हुआ दिखाई दे रहा और जब तक ये नहीं आएगा, कारकरताओं तक मैसेज नहीं जाएगा, संठन बड़ा है, सरकार उसके नीचे है, ये जो बात केशो मौरिया कह गए और जिसको आज भी टूट किया है, इस पास बहू साजिश के लिए मचल जाए, और ये हैं इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन, इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर, और डाउनलोड कीजिए एब आपको रखे आगे